जाग ने जो एश्वरिया से शादी के हवारी से स्ट्रेटमेंट दी है, उसको कैसे देख रहे हैं? पता नहीं मैं तो हिरान था कि वो बात कन्वसेशन हो रही है ऐसे बैटके कि जिन 2009 में आप में कैसे जीते और उन शुरू ऐसे किया कि नियत से कि नियत अच्छी थी कप्तान की मुझे कॉन्फिड़न्स दिया और अचानक यह पतनी एश्वरिया राएबचारी कहां से आगी और किदर से किदर कड़ी मिल गई, I think बहुत बुरी बात है अपॉलजाईस तो वैसे कुछ दिर पहले उन्होंने वीडियो मैसेज के थूरू हम भी करते हैं उनके बहुत बुरी बात है, ऐसी चीज़, आपको कोई तालुक नहीं है, कोई रेलिवेंस नहीं है, I don't know कहां से किदर किदर चले गए, I think कि इसके ओपर extremely sorry, from our side beyond, आप किसी भी तरह एथिक्स को line, एक draw है, उसको अप्रॉस नहीं कर सकते हैं, आप किसी भी sect से हैं, किसी भी religion से हैं, और clear ambassador है, आप इस तरह ऐसी बात करके, तो इसकी रेलिवेंस क्या बंगती, मतलब, उनके दिल में खयाल आया होगा, इसको यह क्याल हो तो दिल में apology देना, यह दूसरा, यह sexist remarks, अब्दुर रजाग के बहुत अर्सेते दे रहे हैं, यह निदाडार के मुतलिक भी उन्होंने एक statement दी थी, और वो भी जो है, वो social media पे headlines बनाती रही है, यह नहायती stupid किसम की statement है, और यह आपका character जलगता है regarding औरत को आप किस तरह से perceive और किस समझ आती है कि यह क्या upbringing है, किस तरह की upbringing है, आज कल के जमाने में आपका इतना ज्यादा इस तरह की tunnel vision है और इस तरह की आपके views है regarding women, मैं तो हरान होता हूँ कि इनको तो हटा के और इनके उपर तो बकायदा तोर के उपर एक, मतलब है issue करना चाहिए है, एक notice किसम का, कि यह पहली दफा जो चलें, आप बलती से कर सकते हैं, आप बार बार इस तरह से बयान नहीं दे सकते हैं एक responsible platform के उपर, इसलिए कि आपने ठीक का, यह ambassador role भी होता है, आपको लफस तोल के बोलने की जुरूरत है, और हाम-खाम है सारी cricket fraternity को यह नीचा कर देते हैं, because लोग यह assume क बढ़ते हैं कि यह सारे ऐसे ही होंगे, बल्कुल ऐसे ही है, और पूरे पाकिस्तानी, यह मतलब मेरा यह नहीं कि एक किसम से इससे बड़ी कोई market stupidity मैंने नहीं देखी है, और यह अकसर ऐसी stupidity करते हैं, बल्कुल ऐसे ही है, मैं काओगा, यह सब सीखे में, मैं सीखे हैं इ अगर एक बार, एक मिसाल शरमानी चाहिए, आपको आपके जहन में, यानि मीडिया या आप खुद उस मीडिया में, बेंट के पैसे कैसे ले रहो, यह कैसा mindset है लोगों का, यह मीडिया में काम करने वाली, फिल्म में काम करने वाली लड़की घलत होती है, यह अपने जहनों अब सालों घरवालों के साथ बैट के अगर तूने एश्वरिया राए की कोई फिल्म ना दे की हो, तो आजा हल्फ लेके बात कर, अरे बच्चे बगल में लिटा कर, शारू का सल्मान को दिखा के बढ़ा कर दिया बच्चों को इन्होंने, और कहते हैं कि एश्वरिया यह यार शरम करो यार रदा, कम से कम बढ़ती उमर में यह तो ख्याल लगा, बहुत बुरा लगा बई, मैं माफी चाओंगा आप से भी, लेकिन बात यह क्या आपकी किर्केट की बात होती ना, कोई मसला नहीं है, आपकी राय है, निकल गई, बोरे किर्केटर नहीं थे, लेकि बढ़ा, आप खुद को बनाते हैं, मुझे तो उमलियों पर यादे, मैं मता दूँँ, आपने कहा अच्छा क्या है, आप जो वर्ल्ल कप के बाद काल्टर ने उनाइटिड सीरीज खेलने गए न, महां तक आपका पेस्ट देश, जैह हिंद स्वागत है, आपका हमारे चैन खिलाडियों के जवाब आया उनको, और आज विरेंदर सहवाग ने तो पाकिस्तान की जम का दर्या उड़ा दी कि हम दूस्मनी भी ब्याद समेथ वापिस लोटते हैं, आपने देखा हुआ किस तरह सहवाग ने पाकिस्तानी टीम के लिए ट्वीट किया था कि पाकिस्तान जिन्दा वाग तो उसके बाद दोस्तों पाकिस्तान में बाब राजम को लेकर काफी डिवेट चिड़ी हुई है, लेकिन पाकिस्तान के जो एक पूरो किर्केटर, इनको मैं किर्केटर तो नहीं कहूंगा, कि इस तरह पता नहीं है, इनकी सोच ऐसी लगी नहीं रही है, औ खुद देखिए, उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया ने अबदुर्जा को भी कुल निचाने पर ले लिया और देख इकर टोकी किर्किरी मतलब क्या बात है या रिश्वरिया रहे बेटा उनकी उनकी कंट्री में वो एक सालिब्रिटी रिस्पेक्ट करते हैं लोग और हमारे पाक्सान में यहाँ आज़ा मुस्लीम हमें किया इसका जाता है कि वुरत की रिस्पेक्ट करो, वुमेंज को रिस्पेक्ट दो, तेरे तू यही है ना फिर, पठी हो आप लोग, आप लोगों ने अजूकेशन असल नहीं की, बेटा है अजूकेशन यही तो सिखाती है, जिन लोगों ने अजूकेशन असल की होती है ना कमज कम उनको एक ऐस से शो में बैठके बात करनी की तमीज आ जथी है कि अदर शाहद अफरीदी बैठके दांत निकाल रहा साथ हूँ उधर कामरान अकमल बैटके साथ निकाल रहा है मحمد यूसफ बैटके साथ दंत निकाल रहा है बेटा क्या है यार आप मेरी बाह सुनो ऐसे इंडिया में इक शो होता है उद्वित है इंडिया में इक शो होता है उत्र बैठके पाकिस्तान के किसी अक्ष्चेस के बारे में कहा देते हैं फलाँ के साथ शादी करो और नेक उलाद हो जे जी उसमें, यह तो वैसे ही साब हो गया, मतलब कहने का मकसद है का पाकिस्तान टीम के जो मेरे गंटे का किंग, मेरे गंटे का किंग, कह रहा है का मेरे गंटे का किंग है, यह बोबजी दी किंग दी गंटा, इसका दिल साफ नह था इसलिए पाकसान वर्ल्ड काप नीची था फिर क्या रहा है शौरिया रहा है शादी करो और नेक उलाद पैदा करेगी और ना पाकसान वर्ल्ड काप जी तेगा यह इग्जेमपल का मुझे मिनिंग बता दे तूने किस लाजिक के साथ इसको इसके साथ relate किया है और तुझे मैं मुसल्मान बोलू तुझे मैं पाकिस्तान ही बोलू फिर और तुझे मैं ये बोलू कि तुझे पाकिस्तान को सर्वकार क्या है और इंटरनाशनल सता के उपर और तुझे इंडिया में तुझे इंडिया में प्यार मिला है तुझे इंडिया में प्यार मिला है और फिर कहते हो अर्फान पठान डांस करता है अर्फान पठान अफगानिस्तान की जीत पर डांस करता है अर्फान पठान ये करता है अर्फान पठान वो करता है डंडा तो आपके अंदर फिर गंटा बज़ता आपका थो यह अगर ना देखो मैं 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 बैलस करता मैं उनस्री के साथ बात करता हूं अगर आप लोग कहते हो ना इर्फान पतान डांस करता तो गल्द करता वो गरता है तो यह जी तरह भी पाकिस्टनी टूटर को बैठ के हगते हैं ना उनको मैं यह बता दूँ यह अब्दूरर्जाक की तरह भी तरफ भी आ जूना थोड़ा उन में इंडियन्स भी हैं और मेरा फर्द बनता है ये अगर गल्ट बात हो और उसके अपना अपीनियन रखूं आके मेरा काम क्रिकेट पर बात करना है मेरा प्रफेशन क्रिकेट है मेरा प्रफेशन ये नहीं है लेकिन मैं इस वज़ा से बात कर रहा हूं कि बैटा मुझे जो देखते हैं जो सुनते हैं वो इंडिया में भी रहते हैं कि मुझे उधर से प्यार भी मिलता है और मेरा ये काम बनता है कि मैं ये बात करूं कि अब्दुर्रजा की जूरत किस तरह हुई है कि उसने एक लाइव शो पे आगे किसी ची मा बेटी बैन बीबी के उपर आगे आप बकवास पेल रहे हो कि तुझा बेटा को रहे हैं किस लेवबे किस कौन से लेवल में पाक सार पर तूछिंग आ रहा है पाकसान में कौन से लावल पर तुम कोचिंग कर रहा है किस कंट्री ने तुझे अज़ा कोच रखा हुआ है आप तो टीवी उपर बैठ के वह महाना सतरजार ले के अपने गार के अटापनी पूरा कर रहे हो आप तो इस पार अबदुर रजाग तो टीवी को पर आता है किसी भी इवन्ट में इवन्ट की ट्रास्विशन करने वर्ल्ड काप या पी एसल बगारा की तो अपने घर का हर्चच चला रहा होता है तो आप इश्वरियर आवे बात करोगे फिर इदर कुछ गंटे उड़ते ह हैं विराट कोली पर बात करना शुरू कर देता है उद्र मुहमद अफीज विराट कोली अपने लिए खेलता है आप क्यों क्या है कि दुनिया के नंबर वन प्लेयर के उपर जो वर्ल्ड क्रिक्ट की हिस्ट्री का बेस्ट प्लेयर है क्रिक्ट की हिस्ट्री में से बेतर प् बैटा वो गेम से बड़ी क्रिकिर से बढ़ा है यार विरार्ट कोली सिंबल मैं भाट भी हतम 커रता है। वोल्ड क्रिकिर से विरार्ट कोली बढ़ा है और यह मैं नहीं कहा रहा है। जो खेलती है ना उसके साथ ग्रांड में आपोजी टीम के बंदे यह वो भी कहते हैं को विराट कोली गेम से बढ़ा है यह जो तेरे गंते का किंग है बाब बॉबजी गंटा उससे भी पूछना जाओग है कि विराट कोली गेम से बढ़ा या नहीं बढ़ा तो बैटा है उन्होंने जहाँ सारी हदे करास कर दी हैं कल जहाँ एक इवेंट हो रहा था कराची में जहाँ पर जहाँ वो दोजार नो के वर्ल्ड कप के सारे खलाड़ी पाक्सितार के मौजूद थे शाहिद अवरीदी, शोहिब मलक, यूनस खान, साइद अजमल, अमर गुल, अब्दु अब्दुर्ड़्ल रजाक, वहाँ पर जहाँ बहुत सारी बाते हो रही थी और बातु बातू मैं, बाबराजम क्प्तानी की बाते चली, तो अब्दु रजाक साभ ने, वहाँ पर, जो आ बात करते हुए ये बोला, के, णिरु किmotल उन्हें श्वेरिया रॉय की दे दी, तो आप पिर नेक उलाद की और अच्छी उलाद की अमीद कैसे कर सकते हैं यानि के उस औरत के करेक्टर के ओपर जो इनोंने बात की और फिर जो आवो इतनी बकवास किसम की वाबर अरकते हुई हैं कि आप सोच नहीं सकते अब्दुर्जाक ने जब ये बात की वीडियो में फॉरण से मेरे सामने जब ये वीडियो आई मैंने फॉरण से सुना मेरे मुझे ये निकला कि बत्तमीज ये अलफाज मेरे मुझे निकला लेकिन वहाँ पर जो हमारे लेजंड्स बैठे हुए थे शायद अफरीदी यूनस खान और अमर गुल सारे लोग उन्होंने अब्दुर्जाक के मुझे ये बात सुनके तालिया बचाईए तालिया इनकी यार हदनी हो गई है फिर आप लोग ये कहते हैं कि भाई साब हमें इंडिया में हेट मिलती है शायद अफरीदी आके जा वो लाइव आके कहते हैं कि इंडिया में लोग मुझे से नफरत करते हैं मेरे पाकिस्तानी दोस्त मेरा साथ नहीं देते पाकिस्तान के मिडिया वाले मेरा साथ नहीं देते आप लोग ऐसी गटिया हरकतें करेंगे जो हम गिरी हुई अर्कतें करेंगे तो क्या हम आपको बैटके डिफेंड करेंगे तो देखा दोस्तों आपको किस तरह अब अब अबद्ल रजाक कि बलेहीं चाहिए पाकिस्तानी कुछ भी कहते हूं या सिरफ एक इंडियन वीवर से पाने का फुर्मूला है और अब्दुल्रजाक भी इसमें इसी ओड़ में मचे हुए थे कि किसी भी तरह से इस वर्ल्ड कप के बीच में थोड़ी बहुत अपनी ट्यार्पी बढ़ा सके लेकिन दोस्तों इनकी सचाही और इनकी जैनिये तसल सरमनाक है इनको दोस्तों बारत की तरफ से तो आए दिन जवाब मिलता है लेकिन इनको किसी भी तरह की सरम नहीं आती है तो क्या करें हम आपके लिए इसी तरह की एक से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहेंगे मिलते है एकले वीडियो में तब तक जैह हिंद पर